तो इस वीडियो में आपको बताएँगे मेडिकल रिव्यू के बारे में, जो 6 फरवरी का मेडिकल हुआ था उसके बारे में बताएँगे, क्योंकि आपको पता है कि 6 फरवरी का जो मेडिकल हुआ था 7 फरवरी को आपका ऑफ डे था, तो रेड कार्ड और ग्रीन कार्ड का डिसीजन आज लिया गया है। और आज कितना रेड कार्ड मिला और कितना ग्रीन कार्ड मिला, दो एसएमसी का रिव्यू मेरे पास है, गोरखपुर और पालम का, और दोनों का देख लेते हैं। पालम का बुरा हाल हुआ है यहाँ पर, मतलब कि पालम जब से स्टार्ट हुआ है पालम के अंदर मेडिकल अच्छा होने का नाम नहीं ले रहा है। बता देते आपको, मतलब कि 20 से तो नीचे जा ही रहा है, आज तो 10 से भी नीचे चला गया। तो काफ़ी ज़्यादा टफ, मतलब कि मेरे ख्याल से अभी तक का एयरफोर्स मेडिकल के इतिहास में इतना मतलब कि कम ग्रीन कार्ड अभी तक नहीं मिला था। अभी आपको पालम के बारे में आगे बताएंगे, पहले गोरखपुर का हम देख लेते हैं। और प्रयागराज का बात करें तो प्रयागराज का अभी तक कोई ऐसा अपडेट नहीं आया वहाँ से। हमको लग रहा है कि मेडिकल में जो दो दिन का प्रोसेस हो रहा है प्रयागराज में भी वही सीन आपका कानपुर में तो हो ही रहा है। कानपुर में हम अगर जैसे कि आज आज आपका मेडिकल कानपुर में है तो कल रेड कार्ड और ग्रीन कार्ड का फैसला कल होगा, ओके। और कुछ ऐसे एसएमसी है जहाँ पर शाम तक क्लियर हो रहा है कि रेड कार्ड ग्रीन कार्ड जो भी है देकर क्लियर कर देते हैं, बट कुछ एसएमसी ऐसे हैं जो दो दिन का टाइम ले रहे हैं, जैसे कि गोरखपुर है, पालम के अंदर भी हमको आज यही देखने को मिला। और आपको बता दें कि कानपुर भी आपका सेम है, प्रयागराज अभी तक नहीं आया, इसका मतलब लग रहा है कि कल ही आपका जो भी आएगा वो कल ही आएगा। तो जैसा भी होगा प्रयागराज के लिए हम एकदम उत्सुक हैं ताकि आपको हम जल्दी बताएं वहाँ का जो भी क्या सीन है वहाँ का प्रयागराज में कैसा मेडिकल हो रहा है। और आप लोग को भी जानना काफ़ी ज़रूरी है कि प्रयागराज वाले जो भी बच्चे आगे जाएंगे उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा उस रिव्यू से। तो देखते हैं गोरखपुर और पालम का क्या सीन है। यहाँ पर इनका फेज टू का भी रिव्यू आपको शेयर किए थे, तेरह जनवरी का फेज टू हुआ था, अब ये ग्रीन कार्ड गोरखपुर से ले लिए हैं। तो देखते हैं क्या इनका एक्सपीरियंस रहा गोरखपुर में। तो देखिए टुडे यहाँ पर आपको दिख रहा है, आ, सर गोरखपुर का रिव्यू देता हूँ। रिपोर्टिंग टाइम आपको बता दें साढ़े छः बजे आपका रिपोर्टिंग टाइम है। गोरखपुर पहुँचने के लिए आपको गोरखपुर जंक्शन से सीधे एयरपोर्ट जाना है और एयरपोर्ट के जस्ट अपोजिट में गोरखपुर जंक्शन से सीधे एयरपोर्ट, एयरपोर्ट के सीधे मतलब कि एयरपोर्ट आप गोरखपुर पहुंच के, जैसे कि आप गोरखपुर जंक्शन जाएंगे, आपको कहना है ऑटो या कुछ भी, आप वहां से जंक्शन एयरपोर्ट के लिए जाएंगे, गोरखपुर एयरपोर्ट के लिए। एयरपोर्ट के अपोजिट साइड में देखिएगा गोरखपुर एसएमसी आपको दिख जाएगा, ठीक, आप आराम से पहुंच सकते हैं, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। तो छः तारीख यहाँ पर बोले साढ़े छः बजे रिपोर्टिंग था, पैंतालीस बच्चों को रिपोर्ट करना था, बट रिपोर्ट कितना किए, चौवालीस बच्चे रिपोर्ट किए थे। और अंदर ले जाके वही प्रोसेस आपका कपड़ा उतार कर जो होना है हुआ, और हमारा वेट हाइट चेस्ट हुआ, फिर ब्लड वगैरह लिया गया, बीपी साथ में, और आई टेस्ट ब्रेकफास्ट हुआ, फिर ब्लड लिया गया, उसके बाद प्राइवेट पार्ट्स का जांच हुआ, उसके बाद फिर नॉकनी और फ्लैट फुट, उसके बाद क्या हुआ कि हियरिंग का और आपका डीएनएस नोज का जांच हुआ। सिलेक्शन रेशियो डाउन हो गया गोरखपुर में। अब ये क्यों हुआ है हमको नहीं पता, बट आपको बता दें कि शुरुआत तो अच्छा हुआ था, बट यहाँ पर देखिए, बट यहाँ पर क्या हुआ कि सत्रह ग्रीन कार्ड मिला है मतलब कि कुछ डाउन हुआ है। चौबीस ग्रीन कार्ड तो उस दिन मिला था, बट आप देखिए यहाँ पर सत्रह ग्रीन कार्ड, सत्ताईस रेड कार्ड मिला है और सत्रह ग्रीन कार्ड, इनको ग्रीन कार्ड मिला है गौरव मिश्रा को, और ये अपना मेडिकल निकाल चुका है और मार्क्स भी अच्छा खासा है, तो इनका सिलेक्शन तय हो चुका है। तो वेट के बारे में हम पूछे तो बोले कि कोई प्रॉब्लम नहीं, टेन टेन परसेंट आपका रिलैक्सेशन है और कोई मतलब कि और एक दो के जी भी आपका चल जाएगा, तो कोई दिक्कत वाला सीन नहीं लग रहा। मतलब कि यहाँ पर जो देखिए मेजर प्रॉब्लम होगा तो ही आपका गोरखपुर में फंसेंगे आप, अदरवाइज गोरखपुर अभी अच्छा था, बट ये पॉइंट वाले सही में होंगे तो पॉइंट बना होगा, ओके। और, और जैसे इनका निकल गया, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि पालम में क्या सीन था। और अगर आपको लग रहा है कि गोरखपुर का फुल डिटेल में डाल दे एक बार और, तो आप कमेंट कर दीजिएगा नीचे। और टेलीग्राम, आप टेलीग्राम में ज़रूर ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि देखिए क्या है कि कुछ एसएमसी को हम कवर नहीं कर पाते, बट आपको पता है कि टेलीग्राम में आपके एसएमसी वाले बच्चे मिल जाएंगे, एक हज़ार प्लस बच्चे उस ग्रुप में शामिल हैं, ठीक। तो जाइए वहाँ पर आपको सपोर्ट और हेल्प करने वाले बहुत ज़्यादा बच्चे मिलेंगे। और मेरा टेलीग्राम का जो Ara Wala का टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसे ज्वाइन कर लीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट हेल्प मिल जाएगा। और वहाँ नहीं मिलेगा तो आप मेरे को मैसेज करिएगा टेलीग्राम पर, आपका हम हेल्प कर देंगे। व्हाट्सएप भी आपका अवेलेबल रहता है, ठीक है, जहाँ पर आपको लगे कि मैसेज करना करिएगा। तो इनको देखिए पालम में आज इनको पॉइंट बना दिया गया है, ठीक। और इनका पॉइंट है ईसीजी और प्राइवेट पार्ट्स में, अभी इनका हम सॉल्व करेंगे प्राइवेट पार्ट्स वाला। ईसीजी तो सॉल्व हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट प्राइवेट पार्ट्स वाला देखेंगे, बात करेंगे अभी इनसे, अभी बात उतना हुआ नहीं इनसे। तो आज थ्री विंग पालम में देखिए आपका सिक्स को ग्रीन कार्ड, यानी कि छः ही बच्चे को ग्रीन कार्ड मिला है और चालीस को रेड कार्ड दे दिया गया है। मतलब कि मेडिकल का सबसे मतलब कि काला दिन देखने को मिला हमको कि यहाँ पर छः ही बच्चे पास हुए ओनली, चालीस रेड कार्ड मिला है। समझ सकते हैं कि हालत ख़राब हो गया बच्चों का यहाँ पर। और मुझे ईसीजी में पॉइंट और प्राइवेट पार्ट्स में इनको पॉइंट बोले कि मिला है। और आ, और क्या बताऊँ, यहाँ पर देखिए चौहत्तर के जी इनका वेट था और हाइट सेंटीमीटर में बात करें तो एक सौ इक्यासी था। अब इनके हाइट के जो सेंटीमीटर है उसके अनुसार आप अपना हाइट का भी अनुमान लगा सकते हैं कि आपका पॉइंट बनेगा या नहीं बनेगा। जैसे कि एक सौ इक्यासी सेंटीमीटर इनका हाइट है और वेट है चौहत्तर। अब कितना इनको मिला, वेट चार्ट उठाइएगा टेलीग्राम से और मिलाकर देखिएगा कि रिलैक्सेशन कितना का है पालम के अंदर। वैसे ये बताएं हैं कि तीन चार के जी ऊपर नीचे आपका जा सकता है पालम के लिए, बट इससे ज़्यादा होगा तो पॉइंट बनेगा हंड्रेड परसेंट, ओके। अब यहाँ पर देखिए, और बाकी ध्यान कहाँ देना, तो ईसीजी में फुल कॉन्फिडेंट रहा, फिर भी मतलब कि ईसीजी में सही थे, इसके बावजूद भी पॉइंट यहाँ पर आपका बनाया गया है। और पंद्रह ऐसे बच्चे हैं जो ईसीजी में केवल पॉइंट बनाए उनका। तो पालम मेरे ख्याल से सही नहीं जा रहा है अभी आपका। किसी का ओवरवेट में भी पॉइंट था, मतलब कि कम वेट में भी पॉइंट मिला है। और हाँ, चश्मा वाला ध्यान देंगे यहाँ पर, जितना भी बच्चे चश्मा यूज करते हैं, अगर आप चश्मा लगाते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर का सही लेकर जाना है, स्टैम्प और latest होना चाहिए, एक महीने के अंदर का ही होना चाहिए।
जो आपका नया प्रिस्क्रिप्शन स्टैम्प होना ज़रूरी है, उस पर डॉक्टर का साइन, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सब देखा जाएगा आपका। जो चश्मा यूज नहीं करते उनको प्रिस्क्रिप्शन का कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप नहीं यूज करते तो आप मत लीजिएगा, आपके लिए नहीं है, चश्मा वाले बच्चे के लिए प्रिस्क्रिप्शन ज़रूरत है। अब आगे चलते हैं। आज रिजल्ट आया है रेड कार्ड और ग्रीन कार्ड का, तो ये सीन रहा है आपका, बाकी ऐसा कुछ नहीं है इसमें। तो आप अपना मतलब कि ध्यान रखिएगा, जो भी पॉइंट है आप एक दूसरे से शेयर कर लीजिए, टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइए और उनसे पूछ लीजिए कि बच्चे जो गए हैं आपका वो हेल्प करेंगे कि क्या सीन है, वो डीपली आपको बता पाएंगे, ओके, कि कैसे चेक हो रहा है, क्या हो रहा है, ओके, तो वो क्लियर आपको बता देंगे। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर उनसे पूछिए और शेयर करेंगे, वो आपका बताएंगे क्या सीन था, कैसे था, कैसे आपको जाना है। और बाकी जो मेरा था हम बता दिए, अगर डिटेल में अगर डिटेल में बताना होगा तो बताइएगा, हम आपको डिटेल में भी बता देंगे। और आपके मन में कोई भी डाउट हो रहा है तो आप हमसे व्हाट्सअप या टेलीग्राम पर पूछ लीजिए। तो चलते हैं अगला, देखते हैं कि प्रयागराज का कब आता है। जैसे ही आएगा हम आपको शेयर कर देंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब मार दीजिएगा और शेयर करिए वीडियो को, ओके।